अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel cook with kafiya. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही सिंपल सी सब्ज़ी की रेसिपी, जिसको आप अगर मेरे तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ये बन के तैयार होगी और बहुत ही खाने में मज़े की लगेगी। आप एक की जगह चार रोटी भी खाएंगे, इतनी टेस्टी बनेगी ये सब्ज़ी। तो आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो ये सब्ज़ी मैं जो बना रही हूँ ये है लोभिया की फली। इनको लोभिया की फली बोलते हैं। लंबी लंबी होती हैं। इनको मैंने काट लिया है छोटे छोटे साइज़ में। आप जो भी साइज़ पसंद करते हो साइज़ में काट सकते हैं। फिर नेक्स्ट मैंने ले लिया यहाँ पर आलू। दो मीडियम साइज़ के मैंने आलू काट लिए हैं और इनको मैंने छोटा छोटा काट लिया, ज़्यादा बड़ा नहीं काटा। फिर मैंने एक पैन में लिया है टू टेबल स्पून ऑयल। मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ करा है यहाँ पर। वन टीस्पून मैंने डाल दिया है जीरा। फिर मैं डालूँगी इसमें प्याज। दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज ऑमलेट साइज़ में चॉप्ड कर ली है। आप चाहें तो प्याज को चॉपर में भी चॉप्ड कर सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसे ही काट लिया है। अब हमने प्याज को डाल के इसमें फ्राई कर लेना है। फ्राई हमें तब तक करना है जब तक ये हल्की सी गोल्डन नहीं हो जाती, लेकिन ज़्यादा गोल्डन भी नहीं करना, बस हल्का सा गोल्डन पन आ जाए। फिर हमें इसे पकाना नहीं है ज़्यादा प्याज को। अब आप देख सकते हैं जो प्याज है हल्की हल्की ट्रांसपेरेंट होने लगी है और ये हल्की हल्की थोड़ी गोल्डन भी लग रही है। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो इसको जिंजर गार्लिक का पेस्ट कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास पेस्ट है तो आप पेस्ट यूज़ कर लें। मैंने फ्लेम को हल्का कर दिया है और लहसुन अदरक के पेस्ट को मैं फ्राई कर लूँगी थोड़ी देर प्याज के साथ, ताकि जो इसकी स्मेल है वो निकल जाए। अब ये अच्छे से पक चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने सब्ज़ी काट रखी थी। सब्ज़ी और आलू मैं दोनों एक साथ डाल रही हूँ और इनको फ्राई कर लूँगी, क्योंकि फ्राई करने से जो है इनका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा, इसलिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। जो सब्ज़ी का थोड़ा कच्चापन रहता है वो भी निकल जाता है फ्राई करने के बाद, और इसका जो एक्स्ट्रा वाटर होगा वो भी निकल जाएगा। और आलू है ना फ्राई होने के बाद बहुत ही मज़े के लगते हैं खाने में। तो यहाँ पर मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। मैंने दो से तीन मिनट इसको खुला पकाया है, मैंने इस पर ढक्कन ढक दिया है। तो आप देख सकते हैं दो तीन मिनट मैंने ढक्कन ढका है। अब अब मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले। वन टेबल स्पून ऐड किया है मैंने इसमें धनिया पाउडर। वन टीस्पून करूँगी मैं इसमें हल्दी पाउडर। हल्दी से जो कलर अच्छा आएगा इसलिए मैं हल्दी डाल रही हूँ। फिर हाफ़ टी स्पून कर रही हूँ मैं इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख दें। फिर मैंने चार हरी मिर्च काट ली थी बारीक बारीक, वो डाल दिया है। फिर मैं इसमें मिर्चें डाल रही हूँ। मिर्चों का मैंने पेस्ट कर रखा था तैयार, तो वो डाल रही हूँ मैं इसमें। अगर आपके पास सूखी मिर्चें पाउडर जो होता है आप वो डाल दें। मैं पेस्ट पीस कर रख लेती हूँ, इसलिए मैं पेस्ट डाल रही हूँ। अब मैं इन सब चीज़ों को मिक्स कर दूँगी। ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया। अब मैं थोड़ी देर ढक्कन ढक के इसको बना लूँगी। तो पाँच से छः मिनट इसको मैंने ढक्कन ढक के बना लिया है। अब मैं इसको हटा रही हूँ और इसमें अगर आप ग्रेवी रखना चाहते हैं, थोड़ा सा पानी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं एक कटोरी पानी डाल रही हूँ। और अगर आपको सूखी सब्ज़ी पसंद है तो जहाँ पर मैंने इसका अभी ढक्कन हटाया है उसमें ही आपको दो से तीन मिनट और बना लेना है, तो ये सूखी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। अगर आप घर पे खाने के लिए बना रहे हैं तो इस तरीके की थोड़ी हल्की सी ग्रेवी वाली बना लें। अगर आपको कहीं ले जाना है तो आप ट्रैवल में हैं तो आप सूखी सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं खा ले जाने के लिए, बहुत ही मज़े की लगती है सब्ज़ी। तो देखिए मैंने इसमें पानी डाल दिया है और अब इसको ज़्यादा कम से कम दस से पंद्रह मिनट बना लूँगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और जो इसका तेल है वो भी इसने छोड़ दिया है अच्छे से।
दस से पंद्रह मिनट मैंने इसको बिल्कुल हल्की फ्लेम में बनाया ताकि ये अच्छे से बने और इसका जो कलर और तेल है वो अच्छे से छोड़ दे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल इसका कलर जो है चेंज हो गया है और इसमें तेल भी बिल्कुल छोड़ दिया है। वैसे मैंने देखा है ये सब्जियाँ जो है ज़्यादातर पसंद नहीं आती, अगर कोई इसको बनाता भी है तो कीमे में डालता है। आप इसको आलू में डाल के बना के देखें इस तरीके से, बहुत ही अच्छी लगती है इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा जायका आता है। जितना कीमे में नहीं आता होगा इतना इसमें जायका आ जाता है। तो ये जो सब्ज़ी है जो नहीं भी खाते होंगे, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे मेरे तरीके से तो वो भी ज़रूर ये सब्ज़ी खाएंगे। और इस सब्ज़ी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी हैं खाने के, बहुत ज़्यादा इनमें कैल्शियम आयरन होता है, तो इन्हें हमें खानी चाहिए सब्जियों को। और अगर आप नहीं खाना पसंद करते हो तो इस तरीके से बना के खाएँ तो ज़रूर पसंद आएगी आपको खाने में। तो अब हम लास्ट के इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं क्या हमें इसमें डालना है। तो मैं डाल रही हूँ इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, भुना ज़ीरा पाउडर है ये। फिर मैं डालूँगी इसमें हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। आप गरम मसाला चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन डालें, इससे जायका और फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। हमने जो है ढक्कन हटाने के बाद भी इसको दस मिनट तक कुक कर लिया है। अब ये सब्ज़ी बस हमें थोड़ी देर तक और पकानी है और ये रेडी हो चुकी है। बहुत जल्दी बन के तैयार होती है सब्ज़ी। अब मैंने इसको सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, क्योंकि मैंने इसमें अभी गरम मसाला और ज़ीरा पाउडर डाला था। तो मैं इसको मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद जो है हम इसको फिर से ढक्कन ढक देंगे, हल्का सा भाप लगने देंगे ताकि जो इसका थोड़ी सी कच्ची रह गई है वो बन जाए। तो मैं इसमें ढक्कन ढक दूँगी, बस आपको दो मिनट तक और बनाना है और जो हमारी सब्ज़ी है रेडी हो चुकी है। मैंने इसके ऊपर धनिया पत्ती गार्निश कर दी है। तो देखिए आप कितनी बढ़िया लग रही है हमारी ये सब्ज़ी। और अगर आपको पसंद आई हो तो आप भी ज़रूर इसको ट्राई करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मुझे कमेंट में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई वीडियो में कुछ न्यू आइडियाज़ के साथ।